एक लाख अस्सी हज़ार का ये हमने PC build किया है। इसमें हमने क्या क्या कॉम्पोनेंट्स इस्तेमाल किया है वो मैं आपको इस वीडियो पर शेयर करने वाला हूँ। देखिए, इसमें जो है हमने Processor इस्तेमाल किया है इंटेल का core i nine twelve nine hundred K series का Processor. इसमें जो है आपको टोटल 16 कोर्स और 24 थ्रेड्स देखने को मिल जाएंगे। और 16 कोर्स में भी जो है आपको 8 कोर्स जो है परफॉर्मेंस कोर्स है और 8 कोर्स जो है एफिशिएंसी कोर्स है। अगर मैं इसकी मैक्सिमम टर्बो बूस्ट फ्रीक्वेंसी की बात करूँ तो वो है 5.20 गीगाहर्ट्ज़। और ये जो भी Processor है ये जो है डी डी आर फाइव को भी सपोर्ट करता है। मदरबोर्ड जो हमने इसमें इस्तेमाल किया है TUF Gaming Z six ninety plus WiFi D four motherboard. इसमें जो है आपको बैक साइड में टोटल 8 जो है यूएसबी पोर्ट्स देखने को मिल जाएंगे। उसमें जो है आपको दो सी पोर्ट भी दे दिए गए हैं, मतलब आप जो है मोबाइल टू सिस्टम में डाटा ट्रांसफर आराम से कर सकते हैं सी पोर्ट के थ्रू। स्टोरेज के लिए जो है आपको चार एम डॉट टू स्लॉट्स दे दिए गए हैं, मतलब स्टोरेज की जो है कोई भी इसमें आपको कमी नहीं होने वाली है। मदरबोर्ड जो है आपको वाईफाई और ब्लूटूथ दोनों सपोर्ट करता है और इसमें जो वाईफाई है वो है वाईफाई 6। और इस मदरबोर्ड में जो है आपको 2.5 जीबी पर सेकंड का लैन पोर्ट दे दिया गया है, जिससे आपको जो है इंटरनेट की बहुत अच्छे से स्पीड देखने को मिल जाएगी। SSD जो हमने इसमें इस्तेमाल किया है XPG की GAMMIX S fifty Lite one T B की SSD जो हमने इसमें इस्तेमाल किया है। और इस SSD के साथ में जो है आपको एडिशनली हीट सिंक प्लेट भी देखने को मिल जाता है। अगर आपके मदरबोर्ड में जो है हीट सिंक का प्लेट नहीं है, वो ऑप्शन नहीं है, तो उस केस पर जो है इसके साथ में जो भी हीट सिंक का प्लेट आ गया है उसको जो है आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे जो है आपकी SSD हीट नहीं हो जाएगी। तो SSD जो है फोर्थ जेन SSD है, बहुत स्पीड जो है आपको देखने को मिल जाएगी। तो रैम जो है XPG की स्पेटिक्स D50 हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है, जो कि थर्टी टू जी बी की है और जो है थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड पर आती है। ये जो है डी डी आर फोर रैम है और आपको इसमें जो है आर जी बी भी देखने को मिल जाएगा, मतलब आप जो है ऑरा सिंक के साथ में इसको जो है सिंक कर सकते हैं। यहाँ पर जो है इतने हैवी कंपोनेंट्स इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको संभालने के लिए हमको Power Supply भी चाहिए, राइट। तो Power Supply जो हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है Deepcool का पी एम एट फिफ्टी डी, मतलब जो कि गोल्ड प्लेटेड जो है Power Supply है और इन सब कंपोनेंट्स को जो है पावर देने के लिए काफी होता है। और अगर मैं बात करूं ग्राफिक्स कार्ड, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही प्यारा सा इक्विपमेंट्स है हर पीसी के अंदर, यहाँ पर हमने जो है ग्राफिक्स कार्ड इस्तेमाल किया है गीगाबाइट का R T X forty sixty T I, जिसके अंदर जो है आपको चार आउटपुट पोर्ट्स देखने को मिल जाएंगे, दो जो है एच डी एम आई, दो जो है डी पी पोर्ट्स। ये जो ग्राफिक्स कार्ड है वो जो है ए आई को भी सपोर्ट करता है, वॉइस क्लियरेंस हो गया या वीडियो हो गया, उसमें जो है आपको बहुत ही अच्छा हेल्पफुल होने वाला है। और जो हम यहाँ पर Processor इस्तेमाल कर रहे हैं आई नाइन, जो कि बहुत ही ज़्यादा जो हीट प्रोड्यूस करता है, तो उसको कूल करने के लिए जो हमने यहाँ पर लिक्विड कूलर इस्तेमाल किया है कूलर मास्टर का M L three sixty illusion. Additional जो है हमने यहाँ पर हीट बाहर जाने के लिए तीन फैन इस्तेमाल किया है, जो कि M F one twenty halo cooler master के ही हैं। हमने यहाँ पर जो है एक्सटेंशन केबल का भी इस्तेमाल किया है और ये जो है कस्टमर की डिमांड थी, उनको जो है इस तरीके का एक्सटेंशन केबल चाहिए, तो उनको जो है हमने इस तरीके का PCIe extension cable दे दिया गया है। इसी 1.80 में हमने इनको जो है मॉनिटर और कीबोर्ड भी दे दिया था। मॉनिटर हमने इनको दे दिया था MSI का G thirty two C Q four. ये जो है थर्टी टू इंच का मॉनिटर है, वन सेवेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में आता है और वन एम एस रेस्पॉन्स टाइम है। और ये मॉनिटर जो है कर्व्ड मॉनिटर है, gaming के लिए जो है काफी है। कीबोर्ड जो है एंट स्पोर्ट्स का के एम फाइव फोर्टी हमने इनको दे दिया था। और अगर मैं एट द एंड में बात करूं इस कैबिनेट की, बहुत ही तगड़ा वाला कैबिनेट है।
इस कैबिनेट में जो है आपको दोनों साइड में भी ग्लास देखने को मिल जाता है, फ्रंट एंड राइट साइड में। इसमें जो है आप दो एस एम पी एस लगा सकते हैं। दो एस एम पी एस लगाने के लिए जो है इन्होंने यहाँ पर स्पेस दे दिया गया है। इसमें तीन से चार जो है साटा एस एस डी लगाने के लिए ऑप्शन दे दिया गया है। एच डी डी लगाने के लिए भी जो है इसमें ऑप्शन अवेलेबल है। और अगर कोई इसमें जो है वर्टिकली ग्राफिक्स कार्ड लगाना चाहता है तो वो भी ऑप्शन जो है इसमें अवेलेबल है। आप जो है वर्टिकली इस कैबिनेट के अंदर जो है ग्राफिक्स कार्ड लगा सकता है। तो यही था इस वीडियो में, एंड आई होप कि आपको जो है वीडियो अच्छा लग गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, मतलब जो भी हमने यहाँ पर स्पेसिफिकेशन इस्तेमाल किए हैं वो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन पर जरूर से बता देना। अगर आप में से कोई लोग हैं जो पीसी वगैरह बिल्ड करवाना चाहते हैं तो आपको जो है इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करना है। यह हमारा व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट कर लेना, आपको जो यहाँ पर कोटेशन मिल जाएगा। अगर आप जो है डायरेक्टली PC build करवाना चाहते हैं तो आप जो है डायरेक्टली हमारे ऑफिस में भी विजिट कर सकते हैं जो कि बैंगलोर में अवेलेबल है। और आपको जो है हमारा ऑफिस का एड्रेस भी जो है डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए गुड बाय।